हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका ABHI CLASSES में। और आज हम झारखंड सामान्य ज्ञान के अगले Video में समझेंगे jharkhand mein pratham के बारे में। ये अगला Video पांचवा पार्ट है। इससे पहले हम लोग चार वीडियोज में झारखंड के विभिन्न सामान्य ज्ञान पर चर्चा कर चुके हैं। आज के Video में सबसे पहला सवाल है कि झारखंड के प्रथम राज्यपाल कौन है? तो झारखंड के प्रथम राज्यपाल है प्रभात कुमार। यहाँ पर इनका आप फोटो देख सकते हैं, ये है प्रभात कुमार जी और ये है झारखंड के प्रथम राज्यपाल। अगला है कि झारखंड की प्रथम महिला राज्यपाल कौन है? तो झारखंड की प्रथम महिला राज्यपाल का नाम है द्रौपदी मुर्मू। ये अभी वर्तमान में हमारे जो है महामहिम राष्ट्रपति जी के पद पर आसीन है। तो द्रौपदी मुर्मू जी हमारे पंद्रहवें राष्ट्रपति बन चुके हैं, लेकिन हमारे जो झारखंड राज्य हैं उनके ये राज्यपाल भी रह चुके हैं। प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे न्यायमूर्ति विनोद कुमार गुप्ता। अच्छा, एक और सवाल मन में आता है, द्रौपदी मुर्मू जी जब भी हम लोग झारखंड के राज्यपाल चूंकि ये रह चुके हैं, तो कई सारे बच्चों के मन में सवाल आता है कि इनका अपना घर कहाँ है। तो देखिए, राज्यपाल का जो पदभार होता है वह क्या होता है, बदलते रहता है। किसी को भी किसी क्षेत्र का राज्य का भार दे दिया जाता है। जैसे कि अभी वर्तमान में श्री रमेश बैस जी हमारे जो झारखंड थे उनके राज्यपाल थे, बट इनको यहाँ के राज्यपाल के पद से जो है कहाँ कर दिया, स्थानांतरित कर दिया महाराष्ट्र, महाराष्ट्र। तो अब वर्तमान में महाराष्ट्र के पदभार को संभाल रहे हैं। तो इस प्रकार से इनका झारखंड में निवास स्थान नहीं, बल्कि इनका निवास स्थान कहाँ पर था, इनका निवास स्थान था उड़ीसा। तो याद रखिएगा कि द्रौपदी मुर्मू जी जो कहाँ के हैं, उड़ीसा इनका घर है। अच्छा, एक और चीज़ आप कमेंट करके बताइए कि श्री रमेश बैस जो है झारखंड के वर्तम, जो वर्तमान झारखंड के राज्यपाल नहीं रहे, तो नया राज्यपाल कौन आया है, क्या आपको जानकारी है? कमेंट जरूर कीजिएगा। अभी मैं Video बना रहा हूँ, आज है पंद्रह फरवरी दो हज़ार तेईस, ठीक है। हाल ही में इनका जो है बदलाव हुआ है, इसलिए ये प्रश्न आपसे पूछ रहा हूँ। प्रथम महिला न्यायाधीश जो है वो कौन थी? न्याय, न्यायमूर्ति ज्ञान सुधा मिश्र। प्रथम विधानसभा अध्यक्ष तो इनका नाम है इंदर सिंह नामधारी। अच्छा, विधानसभा के उपाध्यक्ष कौन थे? तो इनका नाम है बागुन सुम्ब्रई। प्रथम जो है मुख्यमंत्री कौन बने थे? बाबूलाल मरांडी जी झारखंड के प्रथम जो है मुख्यमंत्री बने थे। झारखंड का गठन कब हुआ? दो हज़ार, सन दो हज़ार में गठन हुआ है, ठीक है। पूरा तारीख पूछा जाएगा तो पंद्रह नवंबर सन दो हज़ार। आगे है कि प्रथम गैर आदिवासी जो मुख्यमंत्री कौन बने थे? श्री रघुवर दास जी। यहाँ पर आप इनका इमेज देख सकते हैं, ये है श्री रघुवर दास जी जो झारखंड के प्रथम गैर आदिवासी मुख्यमंत्री के पद पर आसीन हुए।
अगला है कि प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री कौन बने थे? तो प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री बने थे श्री मधु कोड़ा जी। यहाँ पर आप इनका इमेज देख सकते हैं, यह है श्री मधु कोड़ा और ये बने थे प्रथम निर्दलीय मुख्यमंत्री। अच्छा, प्रथम महिला कैबिनेट मंत्री, तो इनका नाम है जोबा मांझी। प्रथम मुख्य सचिव कौन बने थे? तो इनका नाम है विजय शंकर दुबे। और प्रथम विपक्ष का नेता, देखिए जो दो तरह का दल होता है, एक दल ऐसा होता है जो जीतता है और एक ऐसा दल होता है जो क्या होता है, हारता है। और हारने वाला जो दल है वो क्या बनता है, विपक्ष का नेता बनता है। तो कौन था दो, उसमें जो नेता कौन थे, इनका नाम था स्टीफन मरांडी। ये बने थे प्रथम विपक्ष के नेता। अच्छा, यहाँ पर एक और चीज़ आप देख सकते हैं, ये इन आ, ये जो आपको फोटो दिख रहा है ये, ठीक है, आप इनको देखिए, यहाँ चश्मा पहने ये सिग्नेचर कर रहे हैं, ये है मनोनीत विधानसभा के सदस्य। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये यहाँ पर बैठे हुए हैं, ठीक है, मनोनीत विधानसभा के सदस्य, इनका नाम है Joseph Pacheli Goldstein, Joseph Pacheli Goldstein. Okay, आइए इनका नाम आगे आएगा तो चलिए पढ़ते हैं। अगला है कि प्रथम पुलिस महानिदेशक का नाम बताइए, तो इनका नाम है शिवाजी महान करे। और प्रथम महाधिवक्ता कौन है? तो प्रथम महाधिवक्ता है मंगलमय बनर्जी। और प्रथम लोक lokayukt, lokayukt कौन थे? तो लक्ष्मण उरांव। ये न्यायमूर्ति यहाँ पर लिखा गया गलती से, न्यायमूर्ति मैं यहाँ लिख देता हूँ, न्यायमूर्ति लक्ष्मण उरांव। अगला सवाल है कि प्रथम मनोनीत विधानसभा सदस्य कौन थे? तो जोसेफ पैचेली गोल्डस्टीन। अभी आपको दिखाएं उनका फोटो, यही थे प्रथम मनोनीत जो है सदस्य। मनोनीत क्या होता है? मनोनीत एक ऐसे सदस्य होते हैं जिनको चुनाव लड़ना नहीं होता है, उनको जो है राष्ट्रपति जो है मनोनीत कर देते हैं। अगला सवाल है कि प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता कौन थे? तो इनका नाम है रणधीर वर्मा। और जो है रणधीर वर्मा को प्रथम अशोक चक्र मिला था। तो इनका मैं आपको इमेज दिखा देता हूँ, सॉरी मैं पीछे आ गया, आगे मुझे जाना था। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यह है रणधीर प्रसाद वर्मा, यहाँ पर इनका आप इमेज देख सकते हैं। ये है प्रथम अशोक चक्र प्राप्तकर्ता झारखंड के, और जो है इनका आप इमेज देख सकते हैं। तो पुलिस क्षेत्र में आपको क्या मिलेगा? पुलिस, यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है? अशोक चक्र। ये जब ब्रेवरी अवार्ड है, जब कोई बहुत बेहतर काम करते हैं अपने क्षेत्र में, तो उन्हें इस प्रकार से अवार्ड से सम्मानित किया जाता है। अगला है कि प्रथम परमवीर चक्र प्राप्तकर्ता, तो यह है प्रथम परमवीर चक्र प्राप्तकर्ता जिनका नाम है अल्बर्ट एक्का। तो यहाँ पर आप इनका इमेज देख सकते हैं। वर्ष 1971 के भारत पाकिस्तान युद्ध में वीर गति को प्राप्त करने वाले परमवीर चक्र विजेता, नाम क्या है? इनका नाम है लॉन्स नायक एल्बर्ट एक्का। अच्छा, 1971 में कौन सा युद्ध हुआ था? कारगिल। कारगिल का युद्ध हुआ 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच में। उन्हीं में, उन्हीं युद्ध के दौरान ये शहीद हुए। तो इनको क्या मिला है? इनको मिला है परमवीर चक्र।
अगला सवाल है कि राज्य में प्रथम अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी महिला हॉकी खिलाड़ी का नाम क्या है? इनका नाम है सावित्री पूर्ति। सावित्री पूर्ति जो है ये प्रथम हॉकी खिलाड़ी है। कौन सा? अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी महिला। अच्छा, अंपायर कौन है? यहाँ पर देखिए प्रथम महिला अंतर्राष्ट्रीय अंपायर, इनका नाम है आक्षिता लकड़ा। आक्षिता लकड़ा। आइए आगे। अच्छा, यहाँ पर आपको जो है हॉकी वाला दिखा देते हैं। यहाँ पर एक नाम आया था हॉकी वाला, देख सकते हैं ये हॉकी खिलाड़ी है, इनका नाम है सावित्री पूर्ति। तो आप इनका इमेज देखिए, ये है उस समय का पुराना जो है फोटो, यहाँ पर आप उनको देख सकते हैं, ठीक है, ये है। और इनको आप बड़ा सा इमेज में मैं आपको दिखा रहा हूँ, अभी वर्तमान में यहाँ पर ऐसे हैं सावित्री जी, ठीक है। तो इस प्रकार से आप इनका इमेज देख सकते हैं। ये पहली बार जब हॉकी का टीम बना था तो उस समय ये क्या बने थे, ये है अंतर्राष्ट्रीय आदिवासी महिला हॉकी खिलाड़ी। क्या नाम है? सावित्री पूर्ति। ओके, तो यहाँ पर आप इनको दो बार इमेज दिखा दी, ये वर्तमान जो है पुराना था और ये वर्तमान में आप इन्हें देख सकते हैं, ऐसे हैं। अगला सवाल है कि राज्य का प्रथम ग्लाइडिंग इंस्ट्रक्टर इंस्ट्रक्टर कौन थे? तो इनका नाम है राजेश रजक, ग्लाइडिंग इंस्ट्रक्टर। प्रथम विश्वविद्यालय का नाम क्या है? रांची विश्वविद्यालय। कहाँ पर है? रांची में है। प्रथम चिकित्सा महाविद्यालय, महाविद्यालय को कॉलेज कहते हैं, C O L L A G E, और विश्वविद्यालय को यूनिवर्सिटी कहते हैं, ठीक है, यूनिवर्सिटी। तो महाविद्यालय, इनका नाम क्या है? राजेंद्र जो है, राजेंद्र चिकित्सा महाविद्यालय रांची, जो चिकित्सा महाविद्यालय का नाम है। प्रथम महाविद्यालय राज्य का, उनका नाम है संत कोलंबा महाविद्यालय हजारीबाग। यह था चिकित्सा यानी मेडिकल कॉलेज था और यह सिर्फ कॉलेज है, तो इनका नाम है संत कोलंबा महाविद्यालय हजारीबाग। अच्छा, जेपीएससी के प्रथम अध्यक्ष, जेपीएससी, ठीक है, जेपीएससी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? फटिक चंद्र हेम्ब्रम। राज्य की महिला आयोग की प्रथम अध्यक्ष कौन थी? लक्ष्मी सिंह। प्रथम क्रिकेटर भारतीय कप्तान महेंद्र सिंह धोनी, इनको तो आप बखूबी पहचानते होंगे, भारत का बच्चा बच्चा इन्हें पहचानता है। तो झारखंड के जो कप्तान रह चुके हैं क्रिकेटर के, ये प्रथम है। इनका क्रिकेट में बहुत बड़ा योगदान है और खास करके कप्तानी में इनका लोग आज भी लोहा मानते हैं। अगला है कि प्रथम इस्पात कारखाना का नाम क्या है? जमशेदपुर। जमशेदपुर जो है इसे हम लोग झारखंड का औद्योगिक शहर भी कहते हैं। राज्य का ओलंपिक में भाग लेने वाले हॉकी टीम का कप्तान जयपाल सिंह मुंडा, तो इन्होंने ओलंपिक में भी भाग लिया है और हॉकी टीम का कप्तान भी है जयपाल सिंह मुंडा। उद्योगपति, जो उद्योगपति जिन्हें भारत रत्न जो है प्राप्त हुआ, तो J R D Tata. J R D Tata ये वो है जो प्रथम पहली बार उद्योग के क्षेत्र में इंडस्ट्रियल, इंडस्ट्रियल एरिया में इनको भारत रत्न प्राप्त हुआ है।
प्रथम जनजातीय विद्रोह कब हुआ था? ढाल विद्रोह उन्नीस सौ, सॉरी माफ कीजिए, सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में। अच्छा, जितने भी विद्रोह है वो इतिहास में हम डिटेल से कवर अप करेंगे। झारखंड में होने वाले विद्रोह, नील विद्रोह, संथाल विद्रोह, ढाल विद्रोह, ऐसे कई सारे विद्रोह जो है इन क्षेत्रों में हुआ है और ये झारखंड के ऐतिहासिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो ये ढाल विद्रोह एक शब्द में नहीं खत्म होगा, इसकी एक पूरी स्टोरी है और इस स्टोरी को हम डिटेल से आपके सामने प्रस्तुत करेंगे। तो इसके लिए भी एक विशेष वीडियो आएगा जिसमें केवल झारखंड के विभिन्न प्रकार के विद्रोह पर डिटेल से चर्चा करेंगे। अच्छा, प्रथम बिजली घर कौन सा है? प्रथम बिजली घर है तिलैया। और प्रथम रेल मार्ग की बात करें तो राजमहल से दीनदयाल उपाध्याय जंक्शन जो मुगलसराय में है, यहाँ तक चला था प्रथम रेल मार्ग झारखंड का। यह है भारत रत्न पाने वाले इकलौते बिजनेसमैन जे आर डी टाटा। आप इनका इमेज देख सकते हैं और यह है झारखंड के प्रथम भारत रत्न पाने वाले व्यक्ति। राज्य में राज्य का प्रथम आयुर्वेदिक महाविद्यालय कहाँ पर है? राजकीय आयुर्वेदिक महाविद्यालय लोहरदगा में स्थित है। दैनिक समाचार पत्र का नाम बताइए जो हिंदी में प्रकाशित हुआ, वो भी झारखंड राज्य में पहली बार। तो इस दैनिक समाचार पत्र का नाम है राष्ट्रीय भाषा। अच्छा, हिंदी मासिक पत्रिका बताइए जो पहली बार पारित हुआ था, इनका नाम है घर बंधु। अब पहली बार अंग्रेजी दैनिक पत्रिका, दैनिक मतलब डेली, दैनिक का मतलब क्या होता है? डेली, जो डेली आता है, तो इसका भी नाम हो गया डेली प्रेम। प्रथम फिल्म कौन सा था? तो फिल्म का नाम है आक्रांत। यहाँ पर आप फिल्म देख सकते हैं, ये है घर बंधु। घर बंधु क्या था? यहाँ पर देख सकते हैं, ये लिखा हुआ है घर बंधु। ये था मासिक पत्रिका यानी मंथली मैगजीन था, मंथली, मंथली मैगजीन था और ये इनका नाम था घर बंधु। और सॉरी मैं पीछे आ गया, मुझे आगे जाना चाहिए। तो ये पर आप इनका इमेज देख सकते हैं, ये है घर बंधु और ये है वो फिल्म, इसका नाम है आक्रांत, जो पहली फिल्म बनी है। किस पर बनी है? प्रथम फिल्म झारखंड की। प्रथम नागपुरी फिल्म का नाम क्या है? सोना कर नागपुर। ये है झारखंड की पहली नागपुरी फिल्म। और प्रथम तांबा कारखाना कहाँ पर है? घाटशिला में प्रथम तांबा का कारखाना स्थापित किया गया। यहाँ पर ही झारखंड का जो प्रथम है वो खत्म होता है। उम्मीद है आपको झारखंड में जितने भी प्रथम थे बेहतर समझ में आए होंगे। ऐसे और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा हौसला बढ़ाइए, हमारा सहयोग कीजिए। और साथ ही साथ किसी भी प्रकार के क्वेश्चन आंसर वीडियोस के लिए ABHI CLASSES डाउट channel और ABHI CLASSES objectives को ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर के लिए सब्सक्राइब कीजिए। पूरा वीडियो अगर आप देखे हैं तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं आने वाले वीडियोज़ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।